नमस्कार साथियों साथियों इस समय हम एजुकेशन पोर्टल के होम पेज पर हैं और आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि शिक्षक साथी ट्रांसफ़र के लिए रिक्त पदों की जानकारी कैसे देख सकते हैं। साथियों, रिक्त पदों की जानकारी देखने को लेकर लगातार शिक्षक साथियों का प्रश्न आ रहा है, तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि शिक्षक साथी रिक्त पदों की जानकारी कैसे देखेंगे, साथ ही साथ रिक्त पदों की जानकारी देखते समय उन्हें क्या कुछ सावधानियां रखनी है। तो साथियों, रिक्त पदों की जानकारी देखने के लिए सबसे पहले आपको एजुकेशन पोर्टल पर आ जाना है। एजुकेशन पोर्टल पर आने के बाद ये जो ऑप्शन आपको दिख रहा है लॉगिन करें, इस पर आप क्लिक कर दें। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो लॉगिन करने के लिए आपके लिए एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ आप अपनी यूनिक आईडी और पासवर्ड से लॉगिन कर सकते हैं। यदि आपके पास अपना स्वयं का यूनिक आईडी अभी नहीं है तो ऐसे में आप साथी शिक्षक की यूनिक आईडी और पासवर्ड से भी लॉगिन करके रिक्त पदों की जानकारी देख सकते हैं। जब आप लॉगिन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज आ जाएगा। यहाँ काफ़ी सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे, जिसमें एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा teacher Transfer. आपको इसी ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कुछ इस तरीके का पेज आपके सामने आएगा। यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, जिसमें एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा सेटअप पोस्ट। आपको इसी ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही हम इस ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो नीचे कुछ ऑप्शन प्रदर्शित होते हैं। हालांकि ये हल्के व्हाइट कलर में है, इसलिए हमें अच्छे से दिखाई नहीं दे रहे हैं, लेकिन इसमें सबसे ऊपर एक ऑप्शन रहता है view setup and post code. हमें इसी ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही हम इस ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने एक नया पेज ओपन हो जाता है, जिसमें आपको जिस जिले और विकास खंड की शालाओं की रिक्त पदों की जानकारी देखनी है, सबसे पहले आपको वो है जिला, वह विकास खंड आपको सिलेक्ट करना होगा। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पर एक जिला सेलेक्ट कर लेता हूँ, ब्लॉक यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद में शाला का प्रकार, आप जिस भी संवर्ग से हैं सबसे पहले उस संवर्ग की जो शाला है उसको आप सिलेक्ट कर लें। जैसे मान लीजिए सबसे पहले हमें हम एक प्राथमिक टीचर हैं, तो एज ए प्राथमिक टीचर हमने यहाँ पर प्राइमरी एक से पाँच ही सिलेक्ट कर लिया है। अब यदि आप एक प्राइमरी टीचर हैं तो विषय पैनल समूह में आपको एस एस थ्री सिलेक्ट करना है। यहाँ एस एस थ्री से आता है प्राथमिक शिक्षक, एस एस टू से आता है माध्यमिक शिक्षक और एस एस वन से आता है उच्च माध्यमिक शिक्षक। तो जैसे ही आप एस एस थ्री पैनल समूह सिलेक्ट कर लें तो नीचे आपको यहाँ पर एक कैप्चा फिल करना होगा। कैप्चा आप बॉक्स में सेम फिल कर दें। कैप्चा सेम फिल करने के बाद view post, post code and vacancies इस ऑप्शन पर आप क्लिक कर दें। अब जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपने जिस जिले के जिस ब्लॉक को सिलेक्ट किया है उस ब्लॉक के स्कूलों की सूची आपके सामने प्रदर्शित हो जाएगी।
साथ ही साथ सूची में ये जानकारी प्रदर्शित होगी कि उस विद्यालय पर कितने पोस्ट सैंक्शन हैं, वर्तमान में कितने शिक्षक कार्यरत हैं और वहाँ पर कोई वैकेंसी रिक्त है अथवा नहीं है। जैसे सबसे पहले ही नंबर पर हम ले लें तो सबसे पहले डिस्ट्रिक्ट का नाम है, उसके बाद ब्लॉक का नाम है, उसके बाद स्कूल का नाम है, पैनल यहाँ पर दिया हुआ है और पोस्ट कोड। हम आपको बता दें, पिछली वीडियो में भी हमने आपको बताया था प्रत्येक विद्यालय का एक पोस्ट कोड होता है। उसके बाद सैंक्शन पोस्ट कुल चार हैं और वर्किंग में भी यहाँ पर चार शिक्षक कार्यरत हैं, यानी कि कोई वैकेंसी इस विद्यालय पर वर्तमान में रिक्त प्रदर्शित नहीं हो रही है। तो इस तरीके से आप रिक्त पदों की जानकारी देख सकते हैं। यदि किसी विद्यालय में रिक्त पद होगा तो वैकेंसीज वाला जो कॉलम है उस कॉलम में आपको संख्या प्रदर्शित हो जाएगी। इस तरीके से हम प्राथमिक शिक्षकों की जानकारी देख सकते हैं। पुनः हम आपको बताना चाहेंगे, प्राथमिक शिक्षकों की जानकारी देखते समय भी आप शाला के प्रकार में प्राइमरी एक से पाँच का भी सिलेक्ट कर सकते हैं, प्राइमरी एक से आठ भी सिलेक्ट कर सकते हैं और प्राइमरी हायर सेकेंडरी क्लास एक से बारह भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। और जैसे ही आप शाला का प्रकार सिलेक्ट करेंगे तो अलग अलग शाला के प्रकार में आपको अलग अलग रिक्त पद प्रदर्शित हो सकते हैं। अब मान लीजिए आप एक माध्यमिक शिक्षक हैं तो आप यहाँ पर मिडिल स्कूल की जो शाला हैं उन्हें आप सिलेक्ट कर लें। जैसे आप प्राइमरी से मिडिल की शालाओं का चयन कर सकते हैं, प्राइमरी टू हायर सेकेंडरी की शालाओं का भी आप यहाँ चयन कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमने शाला के प्रकार में primary with middle class one to eight हमने यहाँ पर सिलेक्ट किया है। और वैसे पैनल समूह में यदि हम देखें तो आप देखेंगे एस एस टू, हमने आपको पहले भी बताया था कि आप यदि माध्यमिक शिक्षक हैं तो एस एस टू, उच्च माध्यमिक शिक्षक हैं तो S S one. S S two के साथ आपको यहाँ पर अपना विषय भी सिलेक्ट करना है। जैसे मान लीजिए आप इंग्लिश से हैं तो एस एस टू इंग्लिश आप सिलेक्ट करेंगे, यदि आप हिंदी से हैं तो एस एस टू हिंदी आप सिलेक्ट करेंगे, यदि आप मैथ से हैं तो एस एस टू मैथ आप सिलेक्ट करेंगे। तो चलिए जैसे मैं इंग्लिश से हूँ तो एस एस टू इंग्लिश यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ। प्रोसेस वही है, कैप्चा आपको बॉक्स में फिल करना है। कैप्चा बॉक्स में फिल करने के बाद view post, post code and vacancies इस ऑप्शन पर हम क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही हम इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, पुनः हमने जिस विकासखंड को सिलेक्ट किया है उस विकासखंड के विद्यालय की सूची हमारे सामने प्रदर्शित हो जाएगी। अब आप इसमें अच्छे से देख सकते हैं, सबसे पहले ही नंबर पर जो स्कूल हमें प्रदर्शित हो रहा है इसमें पैनल दिया हुआ है, पोस्ट कोड दी हुई है, सैंक्शन पोस्ट एक है, वर्किंग में जीरो है और वैकेंसीज एक पद यहाँ पर हमें रिक्त दिख रहा है। तो इस तरीके से रिक्त पदों की जानकारी आपको वैकेंसीज वाले कॉलम में मिल जाएगी। इस तरीके से बारी बारी से चाहे आप प्राथमिक शिक्षक या माध्यमिक शिक्षक या उच्च माध्यमिक शिक्षकों के रिक्त पदों की जानकारी एजुकेशन पोर्टल के माध्यम से बहुत ही आसानी से देख सकते हैं। अब बहुत सारे शिक्षक साथियों का ये प्रश्न आता है कि क्या पोर्टल अपडेट हो चुका है, तो हम आपको यहाँ पर अवगत कराना चाहेंगे कि अभी कोई पोर्टल अपडेट नहीं किया गया है। पिछले समय में पोर्टल पर जो रिक्तियाँ थी वही रिक्तियाँ अभी प्रदर्शित हो रही है। तो ऐसे में आप सबसे पहले रिक्त पदों की जानकारी पोर्टल से देख लें। पोर्टल पर देखने के बाद उनकी एक सूची बना लें और संबंधित विद्यालयों के जो संस्था प्रमुख हैं उनसे भी आप संपर्क करके ये जानकारी ले लें कि क्या वास्तविक रूप से वहाँ पर उस संस्था पर जिस विषय को का पद पोर्टल पर रिक्त हो रहा है भाई उस संस्था पर भी रिक्त है अथवा नहीं है। इससे आपको स्थानांतरण लेने लेते समय या स्थानांतरण के लिए आवेदन करते समय या स्थानांतरण होने के बाद किसी भी प्रकार की समस्या का सामना करना नहीं पड़ेगा। तो साथ ही इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से एजुकेशन पोर्टल के माध्यम से किसी भी संवर्ग की शालाओं का की जो रिक्त पद हैं उनकी जानकारी देख सकते हैं। तो साथ ही ये था आज का महत्वपूर्ण अपडेट। मिलेंगे जल्दी नए अपडेट एवं नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत मित्रों।